है। आने वाले समय को संकेत कर रहे हैं कि हम शुरू से ये कहते रहे कि किस तरह से मंदिरों को तोड़ तोड़ के मस्जिदें बनाई गई हैं। एक बहुत बड़ा षड्यंत्र देश के साथ किया गया।
जन्म हुआ था, क्योंकि जब जन्म हुआ था आज से पाँच हज़ार लगभग पाँच हज़ार वर्ष पूर्व, तब भारत ही नहीं पूरे विश्व में एक भी मुसलमान नहीं था, तो फिर यहाँ मस्जिद होने का सवाल ही नहीं होता।
जैसे प्राचीन शाख थे, पुष्प का निशान था, कमल का निशान था, शंख का निशान था, प्राचीन कलाकृतियाँ थी हिंदू मंदिर की, वो सभी इस ईदगाह मस्जिद के नीचे दबी हुई हैं। आज बहुत ही सराहनीय फैसला आया। हम सभी ब्रजवासियों ने एक दूसरे को मिठाई खिलाकर खुशी का इजहार किया है।
इलाहाबाद हाई कोर्ट ने श्री कृष्ण जन्म स्थान व शाही ईदगाह मस्जिद मामले में कोर्ट कमीशन नियुक्त करने की आदेश किए हैं। तो हमारे साथ जो वादी हैं, मुख्य पक्षकार थे इसके महेंद्र प्रताप सिंह जी, वो मौजूद हैं। हाँ महेंद्र प्रताप सिंह जी, क्या आदेश किया है कोर्ट ने?
देखिए, बड़ा ही अद्भुत और अभूतपूर्व फैसला आज माननीय उच्च न्यायालय इलाहाबाद ने दिया है और माननीय न्यायालय ने क्लियर कर दिया कि वहाँ का कोर्ट कमिश्नर जा कर के वहाँ का सर्वे होगा, जैसे कि बनारस में सर्वे हुआ था। तो कोर्ट कमिश्नर वहाँ जाएंगे, डेट अभी कन्फर्म हो जाएगी, कमेटी कन्फर्म हो जाएगी। इसके बाद कोर्ट कमिश्नर वहाँ जाएंगे, सभी पक्षों को, उभय पक्ष, वादी और प्रतिवादी को सूचित करके, और वहाँ की पूरे की वीडियोग्राफी, फोटोग्राफी होगी, कितनी प्रॉपर्टी है, कितने डायमेंशन में प्रॉपर्टी बनी है। तेरह पॉइंट तीन सात एकड़ में जो प्रॉपर्टी है, जिसमें ढाई एकड़ में मस्जिद बनी है, तो इसका पूरा मेजरमेंट होगा। और मेजरमेंट होने के बाद में कि कहाँ कौन कौन से तथ्य हैं वो सब रिकॉर्ड पर आएंगे, जनता के सामने आएंगे। तो आज वो समय आ गया है, आज वो खुशी के पल हैं जिसके लिए हम संघर्ष करते रहे, लड़ते रहे, और आज माननीय न्यायालय ने उस पर मोहर लगा दी कि वहाँ सर्वे कमीशन जाना चाहिए। तो अब स्थिति बिल्कुल क्लियर हो गई है। आज सत्य की जीत है, धर्म की जीत है और प्रत्येक सनातनी की जीत है, हम ये ऐसा मानते हैं। और आने वाला समय, वो समय आने वाला है शीघ्र, जैसे भगवान राम का मंदिर बना है, ऐसे कृष्ण जन्मभूमि भगवान कृष्ण का मंदिर बनेगा, क्योंकि ये शुभ संकेत है, आने वाले समय को संकेत कर रहे हैं कि हम शुरू से ये कहते रहे कि किस तरह से मंदिरों को तोड़ तोड़ के मस्जिदें बनाई गई हैं। एक बहुत बड़ा षड्यंत्र देश के साथ किया गया, सनातन धर्मियों के साथ किया गया। आज, आज वो समय है कि एक संकेत पूरी दुनिया के अंदर जाएगा। आज न्यायालय ने कन्फर्म कर दिया कि असत्य कभी नहीं जीतेगा, सत्य सदा जीतेगा, दूध का दूध पानी का पानी होगा।
सबसे पहले आपने ये बात कही थी कि कोर्ट कमिश्नर जाए और जाके वहाँ का सर्वे करे, बाकी जो साक्ष्य हैं तो आपने साक्ष्य भी दिखाए थे, जो कमल चिन्ह है, पुष्प चिन्ह है, सारे चीज़ वहाँ शंख चक्र के निशान भी आपने दिखाए थे। तो क्या कहेंगे, पहली सीढ़ी आज पार कर ली है?
पहली सीढ़ी नहीं, बहुत बड़ी सीढ़ी पार कर ली है। आध, आधा केस खत्म हो गया आज, क्योंकि वहाँ पर जितने प्रतीक थे, हिंदू प्रतीक थे, वो सब प्रतीक रिकॉर्ड में आ गए। आएंगे अब यहाँ पर कमल थे, आदिशेष थे, और जितने भारतीय इतिहासकार हैं, मुगल इतिहासकार हैं, क्रिश्चियन इतिहासकार हैं, सबकी किताबों का रिकॉर्ड हम दाखिल किया था, आज वो भी वहाँ पर दाखिल हो जाएगा। और जितने भी ये प्रॉपर्टी है तेरह पॉइंट तीन सात, जैसे कि खसरा हो, खतौनी हो, नगर निगम का रिकॉर्ड हो, वो सब रिकॉर्ड सब सामने आ जाएगा। तो जब कोर्ट कमिश्नर वहाँ जाएगा, इस सब तथ्यों को इकट्ठा कलेक्ट करेगा और कलेक्ट करने के बाद न्यायालय में दाखिल करेगा। तो ये जो रिपोर्ट दाखिल होगी, ये बहुत बड़ी रिपोर्ट होती है और पूरे केस के लिए निर्णायक सिद्ध होती है और अंत तक ये जाती है। इसके बाद एएसआई सर्वे होगा, इसी के आधार पर एएसआई सर्वे होगा। तो ये रिपोर्ट अपने आप में बड़ी महत्वपूर्ण रिपोर्ट है और ये एक तरह से इस केस की रीढ़ की हड्डी साबित होगा ये। तो मैं मानता हूँ कि आज न्यायालय के द्वारा अभूतपूर्व फैसला हुआ है और सत्य सबके सामने आएगा इसके द्वारा। और अब कोर्ट कमेटी बनेगी, किस डेट में वो जाएंगे वो आपको पता चली जाएगा। लेकिन हम सब लोगों के लिए आज विजय दिवस है, विजय है आज श्री कृष्ण जन्मभूमि को लेकर के। और 22 जनवरी से पहले एक खुशी का दिन आ गया ये कि भाई श्री कृष्ण जन्मभूमि का मंदिर की भी आज
कौन कौन लोग इसमें रहेंगे कमेटी में? अभी कुछ
इसमें अभी ये कन्फर्म नहीं है, माननीय न्यायालय डिसाइड करेंगे, लेकिन इसमें जनरली सीनियर अधिवक्ता रहते हैं। सीनियर अधिवक्ताओं की दो कमेटी बनाई जाए, वो कमेटी वहाँ रहेगी। तो वो कमेटी वहाँ जा कर के पूरे को मेजरमेंट करेगी, डायमेंशन देखेगी, कहाँ कौन सी प्रॉपर्टी ये देखेगी। तो ये सब सत्य सबके सामने आएंगे और इससे बिल्कुल स्थिति बहुत क्लियर हो जाएगी कि प्रॉपर्टी का क्या स्टेटस है, किसके पास है और कहाँ रहनी चाहिए।
हाँ, हमारे साथ मौजूद थे जो मुख्य वादी हैं इस केस के महेंद्र प्रताप सिंह जी, जो बता रहे हैं कि एक सीढ़ी हिंदुओं ने आज पार कर ली है। लगे हुए हैं, क्या कहोगे महाराज जी, कितनी बड़ी जीत है? सबसे पहले
देखिए, आज बहुत ही सौभाग्य का दिन है कि हम सनातनियों की जो अयोध्या के बाद काशी और काशी की कसमकस के बाद मथुरा की जो बारी है, उसकी पहली सीढ़ी जो कमीशन जो अलॉट हुआ है कि इसका जल्द से जल्द यहाँ आगे की प्रक्रिया शुरू की जाए, ये हम सभी के लिए, सनातनियों के लिए बहुत ही सौभाग्य की बात है। सर्वप्रथम कहना चाहेंगे कि जहाँ भगवान श्री कृष्ण जी का जन्म हुआ था, क्योंकि जब जन्म हुआ था आज से पाँच हज़ार लगभग पाँच हज़ार वर्ष पूर्व, तब भारत ही नहीं पूरे विश्व में एक भी मुसलमान नहीं था, तो फिर यहाँ मस्जिद होने का सवाल ही नहीं होता। ये बात हमने मुसलमानों को समझाने का भी प्रयास किया था, लेकिन उन्होंने इसको इनकार करते हुए हमें कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना पड़ा और कोर्ट ने लंबे अरसे के बाद, लेकिन बहुत समय हमें नहीं लगा और बहुत जल्द हमारे पक्ष में फैसला आया है। और हमें लगता है कि इसी प्रकार इसी कैमरे के सामने हम उस दिन अपनी बाइट में बोल रहे होंगे कि भगवान केशव देव ठाकुर का भव्य मंदिर का निर्माण होने जा रहा है। यह हम सनातनियों के जीत है, क्योंकि अब सत्य की स्थापना हो चुकी है। भारत देश अब भारत देश है, अब किसी भी तरीके का यहाँ अन्याय नहीं होगा। हम सनातनियों ने जो लंबे पीड़ लंबे समय से जो पीड़ा सही है, अब उसका अंत हो चुका है। हम सभी सौभाग्यशाली हैं, सभी सनातनी इसका धन्यवाद देते हैं माननीय उच्च न्यायालय का, और जनता की जीत है। और पहली सीढ़ी पर हमने जो पैर रखा है, अब बहुत जल्द निर्णायक स्थिति में हम पहुँचेंगे और भव्य मंदिर का निर्माण होगा।
आज माननीय न्यायालय द्वारा जो फैसला आया बहुत ही सराहनीय फैसला है। आज हिंदू पक्ष ने प्रथम सीढ़ी पार कर ली है। अब वो दिन दूर नहीं जब अयोध्या की तरह मथुरा में भी भगवान श्री कृष्ण का भव्य मंदिर बनेगा। हिंदू पक्ष की बहुत दिनों से लगातार मांग यही थी कि पहले ईदगाह मस्जिद में कोर्ट कमिश्नर भेजा जाए और वहाँ की सर्वे कराई जाए, क्योंकि जितने भी प्राचीन साख थे हिंदू मंदिर के वो सभी इस ईदगाह मस्जिद बिल्डिंग के नीचे दबे हुए थे। जैसे प्राचीन साख थे, पुष्प का निशान था, कमल का निशान था, शंख का निशान था, प्राचीन कलाकृतियाँ थी हिंदू मंदिर की, वो सभी इस ईदगाह मस्जिद के नीचे दबी हुई हैं। आज बहुत ही सराहनीय फैसला आया। हम सभी ब्रजवासियों ने एक दूसरे को मिठाई खिलाकर खुशी का इजहार किया है। ये प्रथम सीढ़ी पार कर ली है हिंदू पक्ष ने। अब वो दिन दूर नहीं जब हम इस, इस, इस ईदगाह बिल्डिंग को मथुरा जन्मभूमि से जल्द से जल्द न्यायालय द्वारा हटवा पाएंगे।
क्या क्या कहा है कोर्ट ने?
माननीय न्यायालय ने कहा है कि वहाँ पर कोर्ट कमिश्नर भेजा जाएगा और वहाँ की सर, जो कमिश्नर जो रिपोर्ट देंगे प्राचीन साक्ष्यों की ईदगाह मस्जिद की, कहाँ कहाँ प्राचीन साक्ष्य छुपे हुए हैं। अब तो नई टेक्नोलॉजी आ गई है कि जो सर्वे होती है वो बिना ईदगाह को नुकसान पहुंचाए हुए भी अधिकारी ये इस बात का पता लगा लेंगे कि हिंदू मंदिर के प्राचीन कहाँ कहाँ साख, प्राचीन साख कहाँ कहाँ सुरक्षित हैं। अब हमें बहुत अच्छा लग रहा है और सभी ब्रजवासियों में, सभी सनातन हिंदुओं में बहुत खुशी है।